हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। आज हम लोग किस बारे में बात करने वाले हैं ये थंबनेल देखकर आपको ज़रूर पता चल गया होगा। मेनली हम लोग इसमें तीन चीज़ों की बात करेंगे। एक तो आपका जो इंक्वायरी है, जो क्वेश्चन है ईमेल में, व्हाट्सएप पे और कमेंट बॉक्स में Scholarship Test के बारे में। और तीसरा हम लोग बात करेंगे एक टॉपिक जो इम्पोर्टेंट टॉपिक है ICMR के लिए, Human genetic Disorder के बारे में। तो सबसे पहले आप सभी को दुर्गा पूजा का बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो हम लोग चलते हैं कि इस बुक को कैसे डाउनलोड करें। इस बुक की क्या खास बात है। इस बुक की खास बात यह है कि ICMR में जो क्वेश्चंस आते हैं, खासकर डिजीज रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं ICMR में, सेक्शन ए में भी और सेक्शन बी में भी, तो ये यहाँ से आप उसको पढ़ सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं। इसमें vitamin, vitamin deficiency, importance parasites, bacterial disease, viral disease, ये सभी तरह का डिजीज कलेक्शन है इस बुक में। अगर आप इसको पढ़ते हैं तो कुछ क्वेश्चंस यहाँ से आप ज़रूर हल कर सकते हैं। अब इसको डाउनलोड कैसे करें, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आपको बस वहाँ पे क्लिक करना है, आपको जाना है और डाउनलोड कर लेना है। या आप डायरेक्ट जो है W W dot N C I B B dot com पर जाकर वहाँ एक ऑप्शन है शॉप बाय और free e-book का, इस पर क्लिक करें, वहाँ ये ई बुक अवेलेबल है, आप वहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अब खासकर दो इंक्वायरी जो ज़्यादातर मेरे पास आया है, बहुत सारे मेरे मित्र हैं जो पीएचडी इनरोल्ड हैं, तो टाइम का काफ़ी प्रॉब्लम होता है, समय कम बचता है क्योंकि रिसर्च में भी ध्यान देना है, फिर ICMR का तैयारी भी करना है और भी NET-JRF की तैयारी करनी है। तो उसके लिए हमने इसको रिसॉल्व कर दिया है कि जो क्रैश कोर्स ICMR का चल रहा है उसका समय छः से आठ कर दिया है। अगर आपको इसमें एडमिशन लेना चाहते हैं तो आराम से ले सकते हैं, आप पढ़ भी सकते हैं, अपना क्लास भी कर सकते हैं। तो ये मॉर्निंग का टाइम है आठ ए एम का, जो पीएचडी में इनरोल्ड हैं उनके लिए भी और जो इसमें टाइम पे कन्वीनियंट है उनके लिए भी। और दूसरा ये है कि जो इमॉलमेंट है, मतलब जो टेस्ट सीरीज का फ़ी है वो थ्री थाउजेंड है या फोर थाउजेंड है, फाइव थाउजेंड है, तो डिपेंड करता है कि किस तरह का सर्विस है और उसमें किस तरह का उसका पेमेंट है। क्योंकि अगर आप क्रैश कोर्स में जैसे पढ़ते हैं तो जिस फैकल्टी से आप पढ़ते हैं उस फैकल्टी को पे करना पड़ता है, तो उसमें ज़्यादा फ़ी होता है, और जो टेस्ट सीरीज होता है उसमें कम फ़ी होता है। तो इसमें इंक्वायरी ये थी कि हमारे बहुत सारे मित्र स्टूडेंट जो हैं वो सेल्फ डिपेंडेंट है, मतलब अर्निंग भी है और लर्निंग भी है, तो उस केस में उनके लिए इतना भी पे करना थोड़ा मुश्किल होता है। इसका सॉल्यूशन मैंने निकाला है। आज यानी कि बीस अक्टूबर से पूरे 30 अक्टूबर तक हमने एक टेस्ट रखा है। हर रोज़ रात में 8 बजे टेस्ट होता है इसका, 8 पीएम में। इसीलिए मैं रात्रि में रखता हूँ क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट कॉलेज जाते हैं, उनका अपना पीएचडी का वर्क चल रहा है और किन्हीं का क्लास चल रहा है, जो एमएससी में है उनको भी दिन में प्रॉब्लम है। तो 8 बजे रात में ये टेस्ट है और ये हर रोज़ होता है और ये 30 अक्टूबर तक जाएगा, चलते रहेगा टेस्ट। ये टेस्ट खासकर अभी ICMR के लिए अवेलेबल है। अगर इस टेस्ट में आप 30% से एबव लाते हैं, 100% तक कोई भी वैल्यू हो सकता है, तो इसमें स्कॉलरशिप होता है 50% तक। अब अलग-अलग परसेंटेज पे अलग-अलग स्कॉलरशिप है। अगर मान लीजिए कि आप 30% से 50% तक लाते हैं तो 20% स्कॉलरशिप है। अगर 50% और 80% के बीच है आपका मार्क्स तो उसमें 35% है। और अगर आपका 80% और एबव है, 100% तक है, तो 40% तक का स्कॉलरशिप है। सपोज करें तो ICMR के सेक्शन ए का टेस्ट सीरीज का इमॉलमेंट सिर्फ 1500 है। अगर आप इस टेस्ट को देते हैं और आपका मार्क्स अगर 80% और एबव आता है तो 40% ऑफ हो जाएगा इसमें, तो सिर्फ आपको पे करने हैं 900 रुपीज़। तो ये उनके लिए काफ़ी मददगार होगा जो ज्वाइन करना चाहते हैं और अगर उनके लिए फाइनेंस का प्रॉब्लम है तो आप इस टेस्ट को ज़रूर दें, आपको इससे लाभ मिलेगा। अब एक और सवाल है कि क्या खास है, हमारे टीम ने ऐसा क्या खास किया है ICMR के लिए, क्यों जुड़ना चाहिए बायोटेरा टेस्ट टीम से। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे सेक्शन ए की बात करें, ये ICMR का सेक्शन ए का कंप्लीट एनालिसिस है। आप इसको और गौर से देखें तो इसमें हर एक टॉपिक को अलग किया गया है। जैसे बायोलॉजी का सेक्शन है, केमिस्ट्री भी है, फिजिक्स भी है, अदर पेज में एक बुक की तरह इसको कंपाइल किया गया है। इसमें हर एक टॉपिक को अलग किया गया है कि एक्चुअली 18-19 में क्या आया हुआ है ICMR के एग्जाम में। जैसे disease, their causing agent and scientist involve, इससे क्वेश्चन आते हैं। जैसे 2018 में इससे 4 क्वेश्चन आए थे, 2019 में एक क्वेश्चन आया था। इसी तरह से हर एक टॉपिक को अलग किया गया है और किस टॉपिक से क्या क्वेश्चंस आते हैं, उसकी फ्रीक्वेंसी क्या है और कौन सा टॉपिक इस पर 2020 में आने वाला है, या क्या आपको पढ़ना चाहिए क्या नहीं पढ़ना चाहिए। ऐसे तो क्रैश कोर्स में हम लोग सब पढ़ाते हैं उनको, और जो सिर्फ टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं या बुक की मदद लेना चाहते हैं तो उनके लिए भी अवेलेबल है। तो ये सारी चीज़ें हमारे टीम ने बनाया है और ये मेहनत करके निकाला है। तो आपको ये सारी चीज़ें फ़ायदा होगा अगर आप किसी में ज्वाइन करते हैं तो ये सब चीज़ें आपको अवेलेबल करा दी जाएंगी ऑनलाइन।
तो क्यों का जवाब हम इतना ही दे सकते हैं अभी, और आप अगर ज्वाइन करेंगे आप खुद ही समझेंगे कि क्यों ज्वाइन करना चाहिए आपको, उससे क्या बेनिफिट हुआ। ऐसे हमारा पिछला रिजल्ट है ICMR में। चलिए अब कुछ बात करते हैं कि Scholarship Test के बारे में। टेस्ट जैसे हमने कहा कि ये आज से शुरू है 20 अक्टूबर से, और ये 30 अक्टूबर तक चलेगा, 1 नवंबर तक। अब इस टेस्ट सीरीज में खास बात क्या है कि अगर आपका स्कोर 30% या उससे ज़्यादा आता है तो अप टू 40% तक का स्कॉलरशिप आप पा सकते हैं। डिपेंड करेगा कि आपका कितना परसेंट उसमें स्कोर हुआ है। और ये हर रोज़ टेस्ट होता है 8 बजे शाम में। आप बस दिए गए लिंक पे, नीचे लिंक दिया हुआ है, आप उस पे जाएं, अपना स्लॉट बुक करें, आपको किस दिन टेस्ट देना है और आप कर सकते हैं। जैसे आप समझिए कि आपको उससे क्या लाभ होने वाला है। अब ICMR का क्रैश कोर्स चल रहा है, तो क्रैश कोर्स में इंक्वायरी यह थी कि टाइम का प्रॉब्लम था, तो उसको तो सॉल्व कर दिया गया है कि 6 से 8 ही उसका समय होता है। और अगर टेस्ट सीरीज की बात है, जैसे कि फाइनेंस का प्रॉब्लम है तो इसीलिए Scholarship Test लाया गया है। जैसे कि इसमें हर रोज़ लाइव क्लास होता है, सुबह 6 से 8 के बीच में लाइव क्लास होता है। इसके बाद उसमें 5 मॉक टेस्ट हैं, 10 जनरल बायोलॉजी का टेस्ट है और 2 ईयर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। उसी तरह से ये हो गया क्रैश कोर्स। और टेस्ट सीरीज़ अगर कोई ज्वाइन करना चाहता है तो इसमें 7 टॉपिक वाइज टेस्ट है और 13 टॉपिक वाइज सेक्शन बी के लिए टेस्ट है, 5 मॉक टेस्ट है, 10 जनरल बायोलॉजी टेस्ट है और 2 ईयर प्रीवियस क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। अब अगर इसी की बात करें तो इसका भी है 3500 ऑफर चल रहा है, ऑफ है। अगर आप एग्ज़ाम देते हैं और उसमें 80% एबव लाते हैं तो इसमें 40% आपका ऑफ हो जाएगा और ये सिर्फ रह जाएगा 1800 का। उसी तरह से जो कॉम्बो है, यानी कि जो दोनों पैक है, उसमें क्रैश कोर्स भी है और टेस्ट सीरीज़ भी है। इसमें अगर आपका 80% एंड एबव आता है तो इसमें अप टू 50% का ऑफ है, यानी कि ये भी 8000 का था और ये 50% होके 4000 हो जाएगा। तो अगर आप Scholarship Test देना चाहते हैं तो अपना स्लॉट बुक करें, टाइम बुक करें और क्वेश्चन आपको 8 बजे रात में मिल जाएंगे उसी दिन, और रिजल्ट आपका पब्लिश कर दिया जाएगा ईमेल के द्वारा, और इसके बाद आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब सेक्शन ए के लिए टेस्ट सीरीज अलग से क्यों है? क्योंकि बहुत से स्टूडेंट जो लाइफ साइंस से नहीं हैं, सोशल साइंस से हैं। ICMR में दो सेक्शन है, एक लाइफ साइंस का सेक्शन है, एक सोशल साइंस का सेक्शन है। तो जो सोशल साइंस से हैं उनके लिए भी सेक्शन ए कॉमन होता है, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो उनके लिए सिर्फ सेक्शन ए का टेस्ट सीरीज है, क्योंकि सोशल साइंस के लिए हम लोग टेस्ट सीरीज या क्रैश कोर्स नहीं चलाते हैं, सिर्फ लाइफ साइंस का है।
उनके लिए और इजी है ये, सिर्फ और सिर्फ 1500 का ये है। और अगर इसमें 80% एबव टेस्ट में लाते हैं तो 40% ऑफ हो जाएगा और ये सिर्फ रह जाएगा 900 रुपीज़ का। आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमें डायरेक्ट व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। नंबर व्हाट्सएप नंबर है nine four seven one four five five eight four four, या हमारे वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं W W dot N C I B B dot com पर। वहाँ से भी अपना टाइम आप बुक कर सकते हैं। हमें डायरेक्ट व्हाट्सएप नंबर पर भी अपना टाइम बता सकते हैं कि आप Scholarship Test देना चाहते हैं। वहाँ आपको बस अपना नाम लिखना है, ईमेल लिखना है और हमें व्हाट्सएप पे भेज देना है। और अगर आप ऑनलाइन बुक करना चाहते हैं तो N C I B B dot com पर जाएँ, वहाँ पे आप अपना Scholarship Test का बुकिंग अवेलेबल है, आप वहाँ से कर सकते हैं। अब आते हैं मेन टॉपिक पर, जो हमने बताया था कि हम लोग बात करेंगे human genetic disorder. Genetic disorder mainly दो तरह के होते हैं। एक तो जेनेटिक डिसऑर्डर हुआ, इस जेनेटिक डिसऑर्डर में जीन का प्रॉब्लम है, और एक होता है क्रोमोसोमल एबरेशन, इसमें नंबर ऑफ क्रोमोसोम डिफर कर जाता है और इसमें जेनेटिक प्रॉब्लम होता है। इसमें मेनली आपको पांच डिजीज याद रखना चाहिए। सबसे पहला सिकल सेल एनीमिया, दूसरा फिनाइल कीटोन यूरिया, तीसरा सिस्टिक फाइब्रोसिस, चौथा हंटिंगटन्स डिजीज, पांचवा हीमोफीलिया, छठा कलर ब्लाइंडनेस। इसमें ए और बी दोनों याद रखें। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि इसको कैसे याद करें, इसको पूरा पढ़ना पड़ता है। तो मेन बात हम जो बताना चाहते हैं आपको कि इसको याद करने का एक सबसे बेहतरीन तरीका है, इसको टेबल के फॉर्म में लिखें। अब टेबल के फॉर्म में इंपॉर्टेंट चीज़ें आपकी आ जानी चाहिए, आपको ऐसे लिखना है। तो कैसे टेबल बनाएं? जैसे हम जेनेटिक डिसऑर्डर का अगर टेबल बनाना चाहें तो सबसे पहले हम एक नंबर में देंगे उसका डिसऑर्डर नेम, सबसे पहले उसका नाम लिखेंगे डिसऑर्डर का। दूसरे कॉलम में हम देना चाहेंगे कि वो डोमिनेंट है या रिसेसिव है। तीसरे कॉलम में हम देना चाहेंगे वो ऑटोसोमल है या सेक्स क्रोमोसोमल डिजीज है।
और चौथे नंबर में हम देना चाहेंगे कि किस नंबर ऑफ क्रोमोसोम पर वो डिजीज़ है। यहीं से टोटल क्वेश्चन आता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम लेते हैं आपका sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia एक रिसेसिव डिजीज है, तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग रिसेसिव। वो ऑटोसोमल डिजीज है और वो क्रोमोसोम नंबर 11 पे होता है। उसी तरह से हम लोग दूसरा लिखेंगे फिनाइल कीटोन यूरिया, ये भी क्या है, ये रिसेसिव है, ये भी क्या है, ऑटोसोमल है और ये 12 नंबर क्रोमोसोम पर होता है। तीसरा है सिस्टिक फाइब्रोसिस, ये भी क्या है, रिसेसिव है और ये भी ऑटोसोमल है और ये क्रोमोसोम नंबर 7 पर पाया जाता है। चौथा हम लोग लिखेंगे हंटिंगटन्स डिजीज, ये डोमिनेंट है, ये आपको याद रखना है, ये डोमिनेंट डिजीज है और ये ऑटोसोमल डिजीज है और ये क्रोमोसोम नंबर 4 पर पाया जाता है। फिफ्थ में हम लोग लिखेंगे हीमोफीलिया, ए और बी दोनों ही रिसेसिव है और हम सब जानते हैं कि ये सेक्स लिंक्ड डिजीज है और ये एक्स क्रोमोसोम पर पाया जाता है। उसी तरह से कलर ब्लाइंडनेस, ये भी रिसेसिव है और सेक्स लिंक्ड है और ये एक्स क्रोमोसोम पर पाया जाता है। ये छह तरह का मेन डिजीज है जिससे क्वेश्चंस आते हैं। तो इस तरह का अगर टेबल आप बना लेंगे तो आपको याद हो जाएगा कि किस क्रोमोसोम पर कौन सा डिजीज है और वो रिसेसिव है या डोमिनेंट है। यानी कि ऑटोसोमल डिजीज में से, जेनेटिक डिसऑर्डर में से तीनों रिसेसिव होते हैं, सिकल सेल एनीमिया, फिनाइलकीटोन्यूरिया और सिस्टिक फाइब्रोसिस, और हंटिंगटन्स डिजीज सिर्फ डोमिनेंट होता है। और एक्स क्रोमोसोम पर पाए जाने वाला दोनों ही डिजीज हीमोफीलिया और कलर ब्लाइंडनेस वो रिसेसिव होते हैं। अब हम लोग बात करेंगे क्रोमोसोमल एबरेशन का। क्रोमोसोमल एबरेशन में दो तरह का एबरेशन हम लोग देखेंगे। सबसे पहला तो ऑटोसोमल और दूसरा एलोसोमल, या इसी का हम लोग कहते हैं सेक्स क्रोमोसोमल।
ऑटोजोम में कौन कौन से हैं? इसमें सभी सिंड्रोम्स हैं, जैसे कि सबसे पहला डाउन सिंड्रोम्स, दूसरा एडवर्ड, तीसरा टाउ, चौथा क्राइडोकैट और पांचवा वोल्फ हिर्शहॉर्न। ये पांच डिसऑर्डर्स हैं। तो ये पांच एबरेंट ऑटोसोमल डिजीज है। अब इसमें क्या क्या आपको याद रखना पड़ता है कि ये जो डिजीज है कौन से क्रोमोसोम पर एबरेंट हो जाता है या नंबर ऑफ क्रोमोसोम बढ़ जाते हैं, घट जाते हैं, किस क्रोमोसोम पर होता है, तो आपको इसमें याद रखना पड़ेगा। जैसे डाउन सिंड्रोम किस पे होता है, ये ट्राइजोमी होता है 21 पर। एडवर्ड सिंड्रोम क्या होता है, ये भी ट्राइजोमी है 18 पर। टाउ सिंड्रोम क्या होता है, ये ट्राइजोमी है 13 पर। डीबीटी में एक क्वेश्चन आया था अभी कि एडवर्ड सिंड्रोम जो है वो किस पे होता है, उसमें ऑप्शन था ट्राइजोमी 18, ट्राइजोमी 21, ट्राइजोमी 13। उसका आंसर क्या होगा, ट्राइजोमी 18। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद क्राइडोकैट किस पे आता है, ये ट्राइजोमी नहीं होता, ये एक्चुअली डिलीशन है क्रोमोसोम फिफ्थ पे, वो भी शॉर्ट आर्म का डिलीशन होता है इसमें। इसके बाद ये लास्ट डब्ल्यू एच सिंड्रोम, ये भी जो है डिलीशन ही होता है और ये फोर्थ क्रोमोसोम पे होता है, ये भी शॉर्ट आर्म का डिलीशन है। ये दोनों ही शॉर्ट आर्म का डिलीशन है, एक फिफ्थ पे होता है और एक फोर्थ पर होता है। आपको ये याद रखना है। ये तो हो गया ऑटोसोमल। अब सेक्स क्रोमोसोमल एबरेशन कौन कौन से हैं, उसमें भी पांच हैं। दूसरे पेज पर लिखते हैं उसको। सबसे पहला है टर्नर सिंड्रोम, दूसरा है न्यूमान सिंड्रोम, तीसरा है सुपर मेल, चौथा है सुपर फीमेल और पांचवा है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम। अब आपको याद ये रखना है कि कौन सा सिंड्रोम में क्या कंडीशन होता है। जैसे कि टर्नर सिंड्रोम में हम सब जानते हैं 44 ये रहेगा, ऑटोसोम में कोई चेंज नहीं है, लेकिन एलोसोम में ये हो जाता है एक्स और ज़ीरो, जो सेक्स क्रोमोसोम है उसमें एक्स और ज़ीरो हो जाता है। मेनली इसको हम लोग कहते हैं फीमेल टर्नर सिंड्रोम।
और जो ये फीमेल शब्द क्यों आया इसमें, क्योंकि जो नुमान सिंड्रोम होता है उसमें 44 होता है प्लस वाई ज़ीरो होता है, तो इसको हम लोग कहते हैं मेल टर्नर सिंड्रोम। इसीलिए अगर टर्नर सिंड्रोम सिर्फ कहा जाए तो वो फीमेल सिंड्रोम ही होता है और वो 44 प्लस एक्स ज़ीरो होता है। अगर 44 प्लस वाई ज़ीरो है तो वो मेल टर्नर सिंड्रोम है, जिसका नाम हम लोग कहते हैं नुमान सिंड्रोम। अब सुपर मेल में क्या होगा, एक वाई की संख्या बढ़ जाएगी, एक्स वाई वाई ये हो जाएगा। अगर सुपर फीमेल है तो एक्स की संख्या बढ़ जाएगी नॉर्मल से, 44 प्लस ट्रिपल एक्स हो सकता है या इसमें 4 टाइम एक्स भी हो सकता है। अगर लाइनफेल्टर सिंड्रोम की बात करें तो 44 ये कॉमन रहेगा, इसके बाद एक्स एक्स वाई होता है या कभी-कभी इसमें ट्रिपल एक्स के बाद वाई होता है, यानी कि इसमें दोनों तरह का गुण पाया जाता है। तो ये पांच हैं आपका सेक्स क्रोमोसोमल एबरेशन, और हमने जो पीछे पांच पढ़ा था ये है आपका ऑटोसोमल एबरेशन। तो तीन चीज़ें हम लोगों ने पढ़ा अभी, ये तीनों याद रखें ज़रूर, इससे कुछ न कुछ क्वेश्चंस ICMR में भी आएंगे। सिर्फ ICMR में ही नहीं, इससे क्वेश्चन CSIR में भी आते हैं, DBT में भी आते हैं। जितने भी इस तरह का NET-JRF का एग्ज़ाम है, यहाँ तक कि नीट के एग्ज़ाम में भी इससे क्वेश्चंस आते हैं। तो हम आशा करते हैं कि आप इसमें से कुछ समझे हैं, आप याद रखेंगे। Thank you so much for watching the video. अगर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर फेसबुक पर हैं तो पेज को लाइक करें, अगर वेबसाइट पर हैं तो वेबसाइट को लाइक करें। Thank you so much for watching the video.